स्वागत है आप सभी को Gyapan Academy के इस नए लेटेस्ट वीडियो में। जैसे कि आप सभी को पता है कि फिजिक्स केमिस्ट्री ख़त्म होने के बाद biology के प्रत्येक चैप्टर का वन लाइनर objectives शुरू हो चुका है। और शुरू क्या हो चुका है, मतलब कि ये आज के इस वीडियो के माध्यम से पूरा का पूरा साइंस का प्रत्येक चैप्टर द एंड हो जाएगा, यानी कि biology का ये लास्ट चैप्टर क्या है, आनुवांशिकता एवं जैव विकास। जी हाँ, इससे जितना भी objectives बन जाने वाला था वन लाइनर मैंने तैयार करके आप सभी के बीच शेयर कर रहा हूँ। इस वीडियो को आपका भी एक दायित्व बनता है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट के पास शेयर कर दीजिए और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आज के ये वीडियो साइंस का लास्ट objectives का वीडियो है और इसके बाद वैकल्पिक अगर आप लोग कमेंट करेंगे तो वैकल्पिक objectives लेकर के लाइव के थ्रू आएंगे या अपलोडेड के थ्रू आएंगे, तो जैसी आपकी मर्जी, आप अपना जैसा राय दीजिए तो उसके हिसाब से हम करेंगे। तो फिलहाल आज के इस सेशन में आनुवांशिकता तथा जैव विकास से जितना भी वन लाइनर objectives बन जाने वाला है पूरा का पूरा objectives यहाँ पर है और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर पूरा का पूरा objectives है। तो यहाँ पर बताइए कि आ, आ, पूरा का पूरा टोटल 20 प्रश्न है, ठीक है ना। और इसको करने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा, बस आपको प्रत्येक जहाँ से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो मैं तो बताऊंगा ही बताऊंगा, लेकिन जो इम्पोर्टेंट नहीं है हो सकता है कि वो इम्पोर्टेंट मानते हुए आयोग की तरफ से क्वेश्चन पूछ दिया जाए तो वो भी आपको दिमाग में रखना है। तो यहाँ पर देखिएगा, पहला प्रश्न क्या कह रहा है कि किसी जीव की जीनी संरचना क्या कहलाता है, तो भाई जीनी प्रारूप कहलाता है या जीनोटाइप कहलाता है। ये आपका मस्ट भी भी आई है, ये मस्ट भी भी आई है, इसको आप ज़रूर याद रखिएगा। और दूसरा प्रश्न यहाँ पर देख लेंगे कि मेंडल ने अपने प्रयोगों के लिए बगीचे में उगाए जाने वाले किस पौधे का चयन किया था, तो भाई मेरे मटर के पौधे का। अब देखिए वहाँ पर बहुत सारे पौधे का ऑप्शन दे देगा, लेकिन यहाँ पर क्या करना होगा, आपको मटर के पौधे के साथ आंसर लगाना होगा। और बहुत सारे विद्यार्थी तो इस क्वेश्चन से इतना परे होते हैं कि क्वेश्चन अगर पूछ भी दिया जाता है तो वो क्या करते हैं, शीशम के पौधा या गुड़हल के पौधा को लगा करके चले आते हैं या गुलाब के पौधा को लगा करके आंसर चले आते हैं। बट मैं सच कहूँ तो वहाँ पर मजाक नहीं चलता है, वहाँ पर थोड़ा सा इमोशनल होना पड़ता है, तभी जाकर के आप प्रोफेशनल कहलाएंगे। एनीवे, मेंडल ने अपने प्रयोगों के लिए किस माने बगीचे से कौन से पौधे को उठाया था जिसे वो आनुवांशिक गुणों के बारे में बताया था, तो वो था मटर के पौधा, ठीक है, ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। अगला जो प्रश्न है, जीव विज्ञान के वह शाखा जिसके अंतर्गत विभिन्नता तथा आनुवांशिकता का अध्ययन किया जाता है तो वो क्या कहलाता है, तो वो है आनुवांशिकी, ठीक है ना। अब उसके बाद से अगला जो प्रश्न है वो देखेंगे, अफ्रीकी मानव का सबसे निकट संबंधी कौन है, तो भाई चिंपैंजी है, ठीक है। अब उसके बाद से अगला जो प्रश्न है वो आपकी स्क्रीन पर खुद ही दिख रहा है कि पंछी तथा तितली के पंख है अस-, असमजात अंग, ठीक है ना। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा इसको भी ध्यान में रखिएगा। और हाँ, ये जो था ना क्वेश्चन, सुनिएगा ध्यान से, ये कि, अ, किधर गया भाई, हाँ ये वाला जो पौधा, अ, ये जो मटर के पौधा वाला जो, अ, क्वेश्चन है ना, देखिए आप इसको हल्के में मत लीजिएगा, ये तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा वेरी वेरी वाला, माने वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा, ठीक है। इस चैप्टर से अगर कोई क्वेश्चन पूछता भी है तो यही क्वेश्चन ज़्यादा पूछता है, ठीक है ना। अब चलिए यहाँ पर देखिए, छः नंबर, गुणसूत्र की खोज किस ईस्वी में हुई थी? तो भाई अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में हुई थी। ये थोड़ा सा क्वेश्चन उठाने की संभावना है। गुणसूत्र कहाँ पाए जाते हैं? तो केंद्रक में पाए जाते हैं, न्यूक्लियस में। मानव में ऑटोसोम की संख्या कितनी होती है? तो भाई बाईस। अभी एक और मैं बात बता दे रहा हूँ, इसको भी मस्ट वी वी आई समझिएगा, इसको भी क्या समझना है, मस्ट वी वी आई, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद से अगला प्रश्न देखेंगे, अनुवांशिकी का जनक किसे कहते हैं? भाई ग्रेगर जॉन मेंडल को कहते हैं। द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज नामक किताब किसने लिखी थी? तो भाई डार्विन ने लिखा था। मनुष्य में कुल कितने जीन होते हैं? तो भाई पच्चीस हज़ार, ठीक है। उसके बाद से अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, जीन शब्द की प्रस्तावना किसने की थी? तो विल्हेम जोहानसन ने किया था। कोशिका में अनुवांशिक पदार्थ तो डीएनए के द्वारा होता है, ठीक है ना। उसके बाद से यहाँ पर देख सकते हैं कि किस मच्छर के काटने से मलेरिया रोग उत्पन्न होता है? तो मादा एनफिलिस माने फीमेल मस्क्यूटो के काटने से होता है, ठीक है ना। उसके बाद से अगला प्रश्न है, ठीक है ना, फ्रेडरिक मिशर ने न्यूक्लिक नाम किसे दिया? तो नाभिक अम्ल। मनुष्य का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो होमोसेपियंस। अच्छा, अब देखिए मैं एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, यहाँ पर देखिए आपको वीडियो देखने का कुछ फ़ायदा होना चाहिए ना। मनुष्य का वैज्ञानिक नाम होमोसेपियंस, और ये तो इतना इंपॉर्टेंट है कि जिसका हदो हिसाब नहीं, वेरी वेरी, ठीक है ना, इम्पोर्टेंट, इसको ये ध्यान में रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखेंगे किस जीव की जीनी संरचना कहलाती है? तो जीनी प्रारूप या जीनोटाइप, तो वही बात है, क्वेश्चन को थोड़ा सा रिपीटिंग हो गया। अफ्रीकी मानव का सबसे निकट संबंध चिंपैंजी है, फिर क्वेश्चन रिपीट हो गया। अणुसूत्र बने होते हैं तो डीएनए तथा प्रोटीन। इस देखिए इस चैप्टर से कुछ ज़्यादा वन लाइनर objectives नहीं बन जाने वाला था, हालांकि जितना objectives था उतना मैं बना दिया हूँ, लेकिन सोचिए कि जो क्वेश्चन रिपीट हो रहा है या जिस क्वेश्चन पर मैं ज़्यादा प्रभावी होकर के आपको मैं गेस कर रहा हूँ कि ये गाइड कर रहा हूँ कि इस क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान में रखिएगा, तो ये जाहिर सी बात है कि आयोग की तरफ से बहुत ज़्यादा बार पूछा गया और इस बार भी पूछा जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पर देखिएगा गुणसूत्र बना होते हैं तो डीएनए तथा प्रोटीन के। और इस सेशन का सबसे अंतिम प्रश्न है, प्राकृतिक चुनाव द्वारा जीवों का विकास कहलाता है डार्विनवाद, ठीक है ना। तो कुल मिला जुला करके आज के इस सेशन में हम लोग टोटल बीस प्रश्न किए। कितना आपने आ, सही किया अपने मन से, आपको कितना माने आप अपने लेवल की जांच खुद ही कर लिए होंगे कि हाँ हम बीस में से दस जानते थे, पंद्रह जानते थे या बीसों का बीस जानते थे, तो आप कमेंट करके जरूर बताइएगा सर मैं बीस में बीस जानता था, तो बीस में बीस लिख दीजिएगा, मैं समझ जाऊंगा कि आपकी तैयारी बहुत अच्छी है। और इसके बाद से कमेंट कीजिएगा तो मैं वैकल्पिक यानी चार ऑप्शन के साथ क्वेश्चन लेकर के आऊँगा objectives. तो अगर आप कमेंट करेंगे तो, अन्यथा नहीं तो नहीं हम लाएंगे। और डायरेक्ट जो है ना कि अपलोडेड वीडियो के माध्यम से हम पूरा का पूरा objectives, पूरा का पूरा जो है ना objectives मैराथन या ब्रह्मास्त्र वाली जो है ना एक ही बार में पूरा का पूरा साइंस का जितना भी objectives बन जाने वाला है पूरा का पूरा हम objectives अपलोड कर देंगे। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।